हेलो स्टूडेंट्स वेलकम तू माई यूटूब चैनल इंटीग्रेटेट फिजिक स्टडीज आई पी एस एथरे मूँ अल्री प्लस टू सेकेंडर सिलाबस कंप्लीट करी सार्ची एब मूँ प्लस थ्री सीविसी एज उनलाइन क्लासेस रो वीडियोज गुड़ा अप्लो परिटम रिजुदूशन बड़ी पारिवा प्रती वीडियोज रे मूँ फ्रक दूब डाउन लिस्टू तम्हें क्लिक करी डाउनलोड मत्यों करी पारिवा प्रेवा प्रती वीडियोज को यूनिट वाइज एच पर सिलाबस साज़ें की रोकेती थामें सार्च करी प्रस्टूरू तमें पढ़ी चा जे सर्फेस्टेंशन एक्चुली इज इन्बर्सली प्रोपोर्शनल टो टेम्परेचर माने गोटि लिक्विड रा सर्फेस्टेंशन टाँ टेम्परेचर माने बढ़ी रा सर्फेस्टेंशन टो टेम्परेचर माने गोटि लिक्विड रा सर्फेस्टेंशन टाँ गोटि लिक्विड रा सर्फेस्टेंशन टाँ कॉमी जाए ओके हंगेरीन फिजिस्ट लॉरेंड इयोड वर्स से एक्स्प्रेइन कर थी ले जे गोटे सर्फेस्टेंशन गोटे आर्बिटरी रा लिक्विड रा केम्ती भेरी करे विथ रेस्पेक्ट टू अल दाँपरेच इसे गोटे रूल तियारी कले जाकू की योड़ भर्स रूल बली किक वाजया तांको नारे इन विच फिजिदर्ड देंसिटी, मोलर मास एंड क्रिटिकल टेंपरेचर अब द लिक्विड टू बी नोन ओके एटा अलोडी जोना थी बजें थी अच्छा एठी जो एक क्रिटिकल टेंपरेचर काताख वाएला एटा हुची गोटे पाटिकुलर टेंपरेचर ओर पोईंट लिकॉर्टिकल डेंसिटर्ण बीकंजिरो ओके क्रिटिकल पोईंट हुची end point of a phase equilibrium where only one phase exists. So, अची दखाओ, फिगर रहामें, surface tension with respect to temperature यारो graph ते देखुचू, and this one is the critical temperature at which the surface tension becomes 0. Okay, this iot-bush rule is based on the following two assumptions. प्रथम assumption रहें कोई चीजे, surface tension गोटे liquid रहा, linear function ही थिवा, of the temperature. एठी दका linear function माने not only that you are directly proportional inversely proportional भी एठी दका linearly एठा decrease करूची with respect to the increase of temperature तापरे एठी कोईची जा plot time में देकिला जम देकोईली जे surface tension एठी जाना पोड़ुची जे फ्यारली एठा गुटे straight line आमें पाईला where the temperature जूटा की critical temperature थिला in which the surface tension of the liquid drops to the value 0 second assumption हुश्ची जोदी variation देकिबा surface tension draw with respect to temperature बाकी जेत्ते सबु लिक्विड अची ताकोबी आमें सेई बढ़िया गुटे master single master curve हिसाबरे आमें पाई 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 रिबा अगेन सेई जिनस्व पाई भी आमको कोणा दरकर जोणा थी बादरकर जे molar mass density बा molar volume सेई सबु लिक्विड माननकर केते केते ओके आच्छा लेट अच्छा लेटास नाव सी दो थियोरी एठी दखा सपोज आमें नहीं गला capital V to be the molar volume Tc to be the critical temperature of the liquid देन एज पर योडवर्ट्स रूल दा सर्फेस टेंशन सिग्मा अप दो लिक्विड इज डारेक्ली प्रोपोर्चनाल टु दो टेंप्रेचर दिफरेंस Tc-T तो नुकरी एठा डारेक्ली प्रोपोर्चनाल मने एठी दखा माइनस T अच्छी ओके critical टा कॉंस्टेंट वेलू सेटु आमें माइनस T उनिप्षडी दो अच्छो आउ तो बी वेरी स्पेसिफिक आमें याको लेखीबा सिग्मा V to the power 2 by 3 इज प्रोपोर्चनाल टु Tc-T यही जो relation दो आमें गोटे constant of proportionality इंटर्डूस करीवा यही भड़िया के वोज वेलू इज 2.1 इन्टू 10 to the power minus 7 joule per Kelvin mol to the power minus 2 by 3 एटा एज जो V to the power 2 by 3 रुआ अच्छी अच्छी एई LHS रे दखा एई टर्म टा जो ओछी सिग्मा V to the power 2 by 3 याको आमें molar surface tension sigma mol बलीकी कहीबा ओके आउ गोटे जिन सभी रहे टीके correction हबो Tc-T हबोनी एटा हीजबो Tc-6 Kelvin minus T so accordingly आमारा formula टाया सिला sigma mol is equal to K Tc-6 Kelvin minus T okay here the temperature of 6 Kelvin is always subtracted from the critical temperature value after this correction आमें precisely आको calculate कोरी परीबा दखा उपरे जो आमें graph टापाई थिला surface tension अगेंस्ट रे टेंपरेचर शेथिले आमें जो straight line धापाऊ थिला शेटा पास कोर थिला temperature axis को जो point रे ताको आमें critical temperature को थिला but after the correction of 6 Kelvin एबें आमें बुझी भाज एई जो critical temperature एटा बने 6 Kelvin पूर्बर हुए इटा पास कोरू जी critical temperature ता एई actual point रो 6 Kelvin आगो कु थिबा okay आच्छा एई योड़वस rule को एक्चुली प्रथम इंट्रोडूस करा जी थिला phenomenologically in the year 1896 और 6 Kelvin रो गर्रक्षा इट वाज इंट्रोडूस कोरूस कुली योड़वस इटा परे पूरी भेंडर वाल प्रपोच कले गुटे रिलेशन जुटा surface tension or temperature भी तरे कोट लिक्विद रो थिला according to which sigma the surface tension is equal to this much okay एड़ी दखाँ various complicated terms हो छी Tc भा critical temperature to the power 1 by 3 Pc भा critical pressure to the power 2 by 3 then 1 minus T by Tc अब बाहरे एठा हो छी कोटे K universal constant for all the liquids point here to remember जमती आमें देखू तेला surface tension गोटे liquid रो जोग जागरे वेनिस बाजीरो ही जाए ताको आमें critical temperature कोई थाओ okay let us now see the isothermal stretching of a film so एती पाई आमें कोण करी बाप गोटे soap water bubble ना बाप consider करी बाप and we know plus 2 रे पोधी चो soap bubble मनें it consists of two surfaces now surface tension of the film सपोज आको में निगला sigma ताले work done on the film dw in increasing its area by a small amount dA याको आमें express करी पारिबा dw to be equal to minus 2 sigma dA तो इठी minus by negative sign टाकाई किया आऊश्ची बिकाज work has to be done on the system okay by the system इती ले positive ही थान दा ता परे गुटे factor एठी 2 अच्छी 2 गाई किया आसे ला because the film has two surface बिकाज आमें एठी soap bubble ने इचो आचा एई जो relation टा आमें पाईला याको में येदी compare करीबा with the equation for the work done in a gas जोटा कि dw equal to pdv ताले एठी pressure p correspond करूची to minus 2 sigma अव v correspond करूची area ताले एबे Maxwell's second thermodynamic relation जो आमें अपलाए करीबा according to which del s by del v at constant temperature is equal to del p by del t at constant volume ताले दखा भी को आमें replace कला a रहे आवे ठी p को replace कला minus 2 sigma रहे okay so याको आमें आप्टी के जोदी आपको solve करीबा ताले भेलूटा आमें आमें आशिवा 1 by t del q by del a at constant temperature is equal to minus 2 del sigma by del t at constant area okay याठी हमें यूज कर्चू relation the change in entropy del s to be equal to del q by t because आमें जाने चूँ dq equal to tds अचा याठी हमें आई जाने चूँ आमें आईसो थर्माल ग्रोसेस नीचू ताले नियाती भावरे temperature t रहे ताले अच्छान रहे ताले नियाती भावरे temperature t रहे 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 यू del sigma by del t it is negative this factor okay the surface tension will decrease with the increase of temperature जंतिया में starting group देखिला so on stretching a film dq amount of heat जूटा आसूची it has to be positive or work has to be done if the temperature is to be kept constant जिमतिया में आईसो थर्माल प्रोसेस नीचू आउसे ही सावरे जदिया में फिल्म को stretch करूचू तापर देखिवा adiabatic stretching of surface film so एथी भाई आमें कौन करिवा पूनी से ही भढ़िया गुटे soap solution नवा तारा surface film को consider करिवा now suppose याको गुटे आमें वायर फ्रेम भढ़िया consider कला a b c d suppose एटा गुटे वायर फ्रेम अच्छी जोग तिरे की ए जो a b वायर टाव अच्छी याको आमें move बस light करी परिवा over the frame so that it can move to suppose a new position a prime b prime or a dash b dash suppose no heat is either allowed to enter or leave the system okay because it adiabatic process thus if we are stretching the film then obviously it is taking place under adiabatic condition I would adiabatic process ray delta q amount of heat or quantity of heat याको आमें express करी परिवा as mcp delta t it is cp हेगला specific heat at constant temperature m हेगला mass so delta t पाइला आमें del q by mcp अच्छा एठी इडल q रो भल्यू जोटा में उपरे पाई थिला से बढ़िया आमें लेखी परिवा minus 2t del sigma by del t at constant area into da divided by mcp so 80 तका एजो da factor अची जयते बढ़ एटा positive रोहिवो greater than 0 that is the film is stretched adiabatically ताहले temperature fall करीवो delta t will be less than 0 जोटा LHS रे अची okay that means the rate of change of surface tension with temperature will be negative तौस आमें जाने बाको पाईला जे गुटे surface tension thin film रे सबबले decrease करूची with respect to temperature आमें ताको आइसो थर्माली देखू किमबा एडियाबेटी कर ली देखू thank you